आज हम बात करेंगे कि कुछ लोगों की शनि की दशा आती है। शनि की दशा जो है वो 19 साल के लिए होती है और वो दशा उनके लिए बहुत ही ख़राब रहती है। जब दशा ख़राब होती है तो हमारा भगवान पर से विश्वास उठ जाता है, क्योंकि हमारे कारोबार में प्रॉब्लम आती है, हमारी फैमिली लाइफ में प्रॉब्लम आती है, हमारे रिलेशनशिप्स ख़राब होते हैं और हम भगवान का नाम लेना, हम कहते हैं भगवान से हम बहुत नाराज़ हैं। पर आपको ये समझना चाहिए कि जब शनि की दशा आती है, शनि की दशा का मतलब है, और अगर वो दशा खराब है आपके हॉरोस्कोप के लिए तो इसका मतलब ये है कि आपने प्रारब्ध में कुछ काम ऐसे किए हैं, जैसे कि अपने सर्वेंट्स को बहुत तंग किया है, आपने कार्मिक कार्य नहीं किए हैं, आपने भगवान के नाम नहीं लिए हैं, आपने कर्म अच्छे नहीं किए हैं, आपने डॉग्स या एनिमल्स के साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, आपने जो छोटे तबके के लोग होते हैं जिनको हम सर्वेंट्स कहते हैं, या कोई भी ऐसा बंदा जो आपसे दबता हो, आपका व्यवहार उसके साथ ऐसा अच्छा नहीं रहा है, तभी शनि की दशा आती है। जब शनि की दशा में आपको ये सब कार्य नहीं करने होते हैं, शनि की दशा में आपको, मुझे पता है ये कहना बहुत आसान होता है कि आपको थोड़ा सा व्यवहार अपना अच्छा रखना पड़ता है, पर अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप आगे भी अपने कर्मों को ख़राब करते हैं। तो आपको ये चाहिए कि शनि की दशा में स्पेशली, शनि की दशा या कोई भी दशा हो, पर स्पेशली आज हम शनि की बात कर रहे हैं, तो आप अपने कर्मों को ठीक कीजिए। आप किसी ऐसे व्यक्ति को दुखी मत कीजिए जो आपसे दबता हो, जो आपकी बात जिसको ज़बरदस्ती सुननी पड़ रही है और आपकी बात अच्छी नहीं लग रही है। अगर आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि अगर शनि में आपको कष्ट आ रहे हैं, शनि की दशा में, तो वो कष्ट आपके दूर होने शुरू हो जाएंगे। Thank you.